नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं नेहा। अक्सर भारत और पाकिस्तान के बीच कंपैरिजन होता है कि कौन कितना ताकतवर है, तो उस पर एक खास रिपोर्ट। रूस के साथ भारत पिछले साल पैंतीस हजार करोड़ रुपए का एक सौदा कर चुका है, जिसके चलते भारत के पास लंबी रेंज की हवाई रक्षा मिसाइल S-400 प्रणाली की बड़ी ताकत होगी। ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके जरिए अलग-अलग रेंज की कई मिसाइलें एक मिसाइल सिस्टम के जरिए दागी जा सकेगी। ऐसे पांच सिस्टम भारत खरीदने वाला है, जिसकी पहली खेप अगले साल से मिलना शुरू हो जाएगा। खैर, ये जो बातें थी वो बाद की बात है, लेकिन अगर युद्ध के हालात इससे पहले ही बने तो आप जानिए कि अभी पाकिस्तान की मिसाइल ताकत क्या है, पाकिस्तान के खिलाफ भारत की मिसाइल ताकत कितनी है। असल में एक दिन पहले ही पाकिस्तान ने अपनी ताकतवर मिसाइल गजनवी का परीक्षण किया है और ये परीक्षण युद्ध के हालात को लेकर बहस छेड़ रहा। हाल ही पाकिस्तान सरकार के एक मंत्री भी कह चुके हैं कि अक्टूबर या नवंबर तक भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध छिड़ सकता है। ऐसे में चर्चा ये है कि दोनों देशों के पास मौजूदा मिसाइलों की ताकत क्या है, यानी कौन किस पे कितना भारी पड़ सकता है। भारत के पास नौ प्रकार की ऑपरेशनल मिसाइलें हैं, जिनमें अग्नि तीन भी शामिल है। वॉशिंगटन स्थित Centre for Strategic and International Studies की रिपोर्ट के हवाले से कहा जाता है कि अग्नि तीन मिसाइलों की रेंज तीन से पांच हजार किलोमीटर तक की है। इसके अलावा कम दूरी की मिसाइलों में पृथ्वी एसएस, भारतीय शस्त्रागार है जो आर्मी के पास है, एयरफोर्स और नेवी वर्जन भी है। नब्बे से दो सौ पंद्रह मील तक की रेंज वाली ये मिसाइल एक टन से ज्यादा वॉरहेड ले जाने में सक्षम है। अब बात करते हैं पाकिस्तान की मिसाइली ताकत पर। पाकिस्तानी के युद्ध बेड़े में सबसे ताकतवर मिसाइलों के नाम पे गौरी और शाहीन शामिल है। सी एस आई एस के मुताबिक शाहीन टू की रेंज दो हज़ार किलोमीटर तक की है, जो पाकिस्तान की सबसे लंबी रेंज वाली मिसाइल है। जिस गजनवी का पाकिस्तान ने हाल में परीक्षण किया है वो भी मध्यम रेंज वाली मिसाइल ही है, जो दो सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तक लक्ष्य भेदने में सक्षम है। इसके अलावा एम ग्यारह या तरमुक के नाम से चर्चित रही मिसाइल की रेंज एक सौ नब्बे मील तक की है, यानी कम रेंज की मिसाइलें हैं। मिसाइलों को लेके और भी फैक्ट्स हम आपको बता रहे हैं। दोनों ही देशों के पास ऐसी बैलिस्टिक मिसाइल मिसाइलें हैं जो न्यूक्लियर हथियार ले जाने में सक्षम है। हालांकि इसमें भारत का पलड़ा बहुत भारी दिखता हुआ नजर आता है, लेकिन एक आंकड़ा ये भी कहता है कि पाकिस्तान के पास एक सौ चालीस से एक सौ पचास वॉरहेड्स हैं, जबकि भारत के पास सिर्फ एक सौ तीस से एक सौ चालीस ही है। वहीं मिसाइल तकनीक को लेकर दोनों देशों की ताकत में फर्क है। एक तरफ भारत ने मिसाइल की अत्याधुनिक तकनीकों का इस्तेमाल किया है और अन्य देशों की तकनीकी मदद से स्वदेशी निर्माण भी किया है। वहीं पाकिस्तान को विदेशी तकनीकी मदद मिलने में अड़चनें हुई हैं, जिसके चलते पाकिस्तान ने खुद अपनी तकनीकी विकसित की है, यानी पाकिस्तान अपने टेक्नोलॉजी पे ज्यादा अब डिपेंडेंट है।
भारत का बजट भी ज़्यादा रहा है, चूँकि हम हमेशा से पाकिस्तान से ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री में से एक हैं। स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के अंतर्राष्ट्रीय संस्थान के मुताबिक साल 2018 में भारत ने अपनी कुल जीडीपी का 2.1 फीसदी यानी 4000 अरब रुपए का बजट जारी किया था, जो सैन्य कार्यक्रमों के लिए थे। वहीं पाकिस्तान ने पिछले साल करीब 1260 पाकिस्तानी रुपयों का ये बजट जारी किया, जो उसके जीडीपी के 3.6 फीसदी थे। अब भारत और पाकिस्तान की अन्य प्रमुख मिसाइलें जिसकी जानकारी जरूर आपको होनी चाहिए। आकाश और त्रिशूल सतह से हवा मार करने वाली प्रमुख मिसाइलें हैं, जबकि नाग प्रमुख एंटी टैंक और ब्रह्मोस सीरीज की क्रूज मिसाइलें हैं। इसके अलावा भारतीय मिसाइल बेड़े में अमोघ, शौर्य, निर, निर्भय, प्रलय, प्रहार, पिनाका आदि कई प्रकार की व कई रेंजों की मिसाइलें हमारे पास है। वहीं पाकिस्तान के पास बख्तर शिकन एंटी टैंक मिसाइल है, हतफ सीरीज की क्रूज मिसाइलें हैं। इसके अलावा बर्क और अबाबील मिसाइलें पाकिस्तानी बेड़े में प्रमुख मिसाइलों में से एक माना जाता है। दुनिया की प्रमुख मिसाइल शक्तियां कौन-कौन सी है अब वो बताते हैं हम। एनवाईटी के एक रिपोर्ट के मुताबिक रूस, अमेरिका, चीन, ब्रिटेन और फ्रांस दुनिया की वो देश है जिनके पास ऐसी मिसाइल शक्ति है कि दुनिया के किसी भी हिस्से पे ये देश मिसाइल से हमला कर सकते हैं। इनके अलावा उत्तर कोरिया मिसाइल शक्ति में तेजी से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पिछले साल के एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि वो अमेरिका पर मिसाइल दागने की क्षमता रखता है। उत्तर कोरिया समेत भारत, पाकिस्तान, सऊदी अरब, ईरान, दक्षिण कोरिया और ताइवान वो देश है जो लगातार रेंज और सटीक निशाने के मामले में अपनी मिसाइल क्षमता लगातार बढ़ाने के तरफ है। यानी भारत हमेशा से अपने न्यूक्लियर पावर की ओर बढ़ते हुए ही नजर आया है और फिलहाल इस रिपोर्ट से ये आपके सामने नज़र आता है कि भारत बहुत आगे है पाकिस्तान से मिसाइल के क्षेत्र में। यानी अगर दोनों ही देशों के बीच युद्ध का की हालात बनती है तो हर हालत में भारत टेक्नोलॉजी वाइज भी पाकिस्तान से ज़्यादा है और मिसाइली ताकत में भी हम पाकिस्तान से बहुत आगे हैं। लगातार ऐसी इंटरेस्टिंग खबरों के लिए आपको बने रहना होगा सिटी पोस्ट, ताकि हमें लगे कि हम आपको कुछ नया दे रहे हैं। लेकिन इसके लिए करना होगा आपको लाइक, ताकि हमें पता चले कि आपको खबर पसंद आई है। उसके बाद सभी लोगों को ये जानकारी मिले इसके लिए शेयर, और आपका विश्वास हमारे साथ है इसके लिए सब्सक्राइब। नमस्कार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं स्वास्थ्य केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. Swasthya care app, solution at your finger tips.